Hello everyone, you are watching YouTube channel Online Education आज जिस महतोपूर्ण इन्फरमेशन जानकारी को लेकर मैं आप लोगों के वीच उपस्तित हूँ ये संबंजित है First Year BA, BSC, B.com हिमाचरप्रदेश University ने UG के खराब परिक्षा परिणाम के मामले में HPU ने विद्यार्थियों को राहत दी है किस प्रकार की ये राहत जो है विद्यार्थियों को दी गई है जो विद्यार्थि BA, BSC, B.com First Year में फेल हो गए है और जो विद्यार्थि अभी Second Year में थे लेकिन वो BA, BSC, B.com First Year में फेल हो गए है तो उनके लिए UG का जो खराब परिक्षा परिणाम आया है उसके चलते हिमानचरप्रदेश University ने इन BA, BSC, B.com में फेल होने वाले बच्चों को विद्यार्थियों को राहत परदान की है और इसकी आधिकारिक सूचना भी हिमानचरप्रदेश विश्विद्यायले के द्वारा जारी की गई है क्या है ये पूरी सूचना आप विडियो में बने रहें मैं बताऊंगा यदि आप चैनल पर नहीं हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और साथ ही आप इस विडियो को दूसरे विद्यार्थियों तक भी शेयर करें अगर अपने जो है जितने भी पेपर में वो फेल हुए हैं तो अगर उन्होंने उसका रिवैलुएशन भरवाया है ठीके तो रिवैलुएशन भरवाने के नतीजे जब तक रिवैलुएशन का पुनर मुल्यांकन का result अगर सही नहीं आता है तो उन्हें फर्स्ट इयर में बापिस जाना पड़ेगा और पुनर मुल्यांकन के बाद जब वो college में जाएंगे तो उन्हें college में जाकर एक शपत पत्र जो है दायर करना पड़ेगा जिसमें उनको ये शपत देनी होगी कि मैं जो है मैंने revolution करवाया है बकाइदा उसका evidence भी आपको देना पड़ेगा और revolution के बाद अगर मैं पास होता हूँ तो मैं second year में बैठूंगा अगर मैं fail होता हूँ तो अगर मेरा result same fail रहता है जो पहले था तो आप जो है first year में ही रहेंगे तो इस प्रकार जो है हिमाचर प्रिक्षा परजिणाम के बाद प्रदेश भर में बिरॉद प्रदर्शन जो है चातर संगत्रषनों के दodus द्वारा किये गए और इसके अलावा विदियार्थियों के द दौरा भी विरूद प्रदर्शन के बाबजूद जो है यह फैसला हिमाचर्वदेश युनिवर्श की द्वारा लिया गया है कि अगर विद्यार्थी जो बीए प्रथम बर्ष में बीकॉम में फेल हुए हैं अगर वो पुनर मुल्यांकन के लिए आवेदन करते हैं तो ऐसे विद्यार्थियों के लिए प्रथम बर्ष में जो फेल हुए हैं तो उनके पुनर मुल्यांकन के नत अनुमती दी है और अधिसूचना में ये साब किया गया है कि जिन फेल विदियार्थियों ने पुनर मुल्यांकन के लिए आवेदन नहीं किया है जिन्होंने रिवेलुशन के लिए अपलाए नहीं किया है वो विदियार्थी जो है ये उन्हीं विदियार्थियों के लिए है जिन्होंने रिवेलुशन भरा है विए फॉस्ट एयर का और वो शबत पत्र दायर करके जो है सेवन जो है सेकंड एयर में बैट सकते हैं लेकिन अगर उनका रिजल्ट ठीक नहीं आता है वो फेल ही रहता है पहली की तरह तो उन्हें फॉस्ट एयर में बापिस जाना पड़ेगा और मुल्यांकन का आवेदन करने वालों को वकाइदा जो है शबत पत्र में लिखकर ये देना होगा कि यदि भी पुर्णर मुल्यांकन के नतीजों में फेल होते हैं तो उन्हें बापस प्रथम येर की पढ़ाई करनी पड़ेगी और कुछ विद्यार्थी कह रहे थी कि उन्हें ग्रेस मार्क्स देना चाहिए लेकिन हिमाचर प्रदेश उनिवरसिटी पहले ही ग्रेस मार्क दे चुका है जब यूजी के नतीजे घोशित किये गए थे तो फेल हुए विद्यार्थियों को उनकी उमीद के मुताविक शायद ही कृपांक मिले हो जानकारी के अनुसार जो प्रिक्षाव बिंग है पहले ही परिणाम में सुधार लाने के लिए कॉर्डिनेंस में किये गए प्रापधानों के अनुसार कुल अंकों का एक प्रतिशत जो है ग्रेस मार्क्स विद्यार्थियों को देता है तो फेल विद्यार्थियों को यदि इसके अतिरिक्त अगर ग्रेस मार्क्स मिलने है पास होने के लिए तो इसके लिए बिश्व विद्याले की जो एक्जेक्यूटिव कॉंसिल है कारेकारी परिशिद है वो ही निरने ले पाएगी कि क्या ग्रेस मार्क्स और देने चाहिए या नहीं लेकिन अभी तक जो बात आप लोगों के बीच क्लियर है वो यह है सर्कुलर जारी हुआ है 29 तारी को जिसमें यह कहा गया है कि 22 चांसलर जो है special case students को जिन विद्यार्थियों जो BA, BSE, B.com में first हुए है फेल हुए है और उन लोगों को special case जो है treat करते हैं और उन लोगों को जो विद्यार्थी BA first year examination में फेल हुए थे ठीक है नवंबर 2022 में जिनका result डिक तो फेल आफ्टर दा रिजल्ट ऑफ रिवैलुवेशन तो रिजल्ट ऑफ रिवैलुवेशन के बाद अगर वो फेल होते हैं तो वो first year में आप पर जाएंगे तो वीडियो को आप अधिक से अधिक अन्य अविद्यार्थियों तक भी शेयर करें ताकि उनका benefit हो thank you very much